पार्थिव शरीर दुबई से मुंबई रवाना कर दिया गया है फॉरेंसिक रिपोर्ट के बाद कुछ ही देर पर सरकारी वकील ने शरीदेवी का पार्थिव शरीर भारत लाने के लिए क्लिरेंस दे दिया है जिसके बाद उनके शरीर पर लेप लगाने की प्रक्रिया चली और उनका शव एरपोर्ट के लिए रवाना किया गया इस वक्त कहा जा रहा है कि रात नौ बजे तक शिदेवी का पार्थिफ शरीर मुंबई पहुच जाएगा शिदेवी के पार्थिफ शरीर के साथ बोनी कपूर और बाकी कपूर फैमली के लोग भी भारत आएंगे बता दे कि कल पवन हंस शमशान घाट में शिदेवी का अंतिम संसकार किया जाएगा जहां अंतिम संसकार की पूरी तैयारियां पहले से ही कर दी गई है शिदेवी को उनकी इच्छा के अनुसार सफेद विदाई दी जाएगी आपको बता दे कि 54 साल की शीदेवी की दुबई में बात टम में डूबने से मौथ हुई पहले कहा जा रहा था कि शीदेवी की मौथ कारजेक अटेक की वजह से हुई है लेकिन उनकी post-mortem report में बताया गया कि उनकी मौत डूबने की वजह से हुई माना जा रहा है कि शीदेवी bathroom टम में गिर गई थी जिससे उनके सिर में चोट लग गई और डूबने से उनकी मौत हो गई